जमू पठान कोट रास्ट्री राजमार्क सितर नाह नाले पर पिछले साल पुल धसने के बाद साड़े दस महीने से दिक्कतों का सामना कर रहे वहां चालकों को जल्द राहत मिलने वाली है बता दें कि नाले पर बन रहे नई फुल का काम मई महीने के अंतिम सपतह में खत्म हो जाएगा जिसके बाद आवागबन शुरू हो जाएगा फुल के जुवाइंट और गैलरी का काम शुरू होते ही इस पर तारकोल डालने का काम किया जाएगा इसके बाद वहनों क्या वजाही शुरू हो जाएगी वही धसे पुल की मरमत में भी और समय लग सकता है इस पुल के धसे पिलरों को तयार कर दिया गया है लेकिन अभी भी पहुत काम बाकी है वरसात में पहले इस नाले पर नए पुल के निर्मान से लोगों को बड़ी रहत म 20-25 किलोमेटर में पूरी करने पड़ी नाले पर बनाए गए वेकलपिक मार्क पर खस्ता हाल होने से वहन शतिग्रस तक हो रहे हैं लेकिन नए फुल पर आवजाही शुरू होने से लोगों को इससे छुटकारा मिलेगा दैनिक सवेरा के लिए जम्मू से सर्भजूत की रि